30 मई से शुरू होने वाले gazimiyan के प्रसिद्ध जेठ मेले को लेकर दरगाह इंतेजामिया कमेटी व जिला प्रशासन पुलिस प्रशासन के बीच बैठक हुई संपन्न। मेले इन व्यवस्थाओं को लेकर डीएम ने संबंधितों को दिए निर्देश। उत्तर प्रदेश के जनपद बहराइच स्थित सैयद सालार मसूद गाजी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर 30 मई से 30 जून 2024 तक एक माह की अवधि तक चलने वाले वार्षिक jeth mela 2024 को सकुशल संपन्न कराए जाने के लिए कानून एवं शांति व्यवस्था तथा अन्य व्यवस्थाओं के संबंध में कलेक्ट्रेट सभागार में आयोजित बैठक के दौरान जिलाधिकारी मोनिका रानी ने जिला प्रशासन और दरगाह प्रबंध समिति के सदस्यों को बेहतर तालमेल के साथ कार्य कर समय से पूर्व ऐसी व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है कि श्रद्धालुओं, मेलार्थियों को कोई असुविधा न हो। शुष्क मौसम को देखते हुए मेला क्षेत्र में स्वच्छ पेयजल की पर्याप्त व्यवस्था के लिए नगर पालिका परिषद व जल निगम को निर्देश दिया गया कि संयुक्त रूप से मेला परिसर में उपलब्ध संसाधनों का और सभी दुकानदार बालू बकेट व पानी की बाल्टी जरूर रखेंगे। अग्निशमन विभाग को निर्देश दिया कि आग की दुर्घटना को नगण्य किए जाने के उद्देश्य से पूरे मेला परिक्षेत्र का भ्रमण कर यह सुनिश्चित करे कि सभी हाइड्रेंट चालू हालत में हों, उपरांत ही सेफ्टी प्रमाण पत्र जारी किए जाएं। डीएम ने पुलिस व परिवहन विभाग के अधिकारियों को जांच अभियान संचालित कर ज्वलनशील पदार्थों के मेला परिसर में लाने पर प्रभावी अंकुश लगाने का निर्देश दिया। विद्युत विभाग को निर्देशित किया गया कि मेला क्षेत्र में विद्युत का कोई वायर, पोल झूलता हुआ न रहे, इलेक्ट्रिकल मानकों का परीक्षण फुल प्रूफ व्यवस्था सुनिश्चित कराई जाए। संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया गया कि सुरक्षा मानकों का अनुपालन कराने के मेलार्थियों से ज्यादा मुनाफा वसूली न की जा सके, इसके लिए डीएम ने रेट लिस्ट प्रदर्शित किए जाने तथा खाद्य पदार्थों की क्वालिटी चेक करने के लिए खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन को मेला अवधि में नियमित रूप से सैंपलिंग करने का भी निर्देश दिया।
क्लोज सर्किट टीवी कैमरों की निगरानी में रहेगा दरगाह मेला परिसर। ताकि संयुक्त रूप से मेला परिसर में उपलब्ध संसाधनों का सत्यापन कर यह सुनिश्चित करें कि सभी इंडिया माकाटो हैंडपंप व स्टम्प पोस्ट चालू हालत में हों। मेला क्षेत्र में आग की घटनाओं के प्रभावी नियंत्रण के लिए जिलाधिकारी ने प्रबंध समिति को निर्देश दिया कि मेलार्थियों से अपील की जाए कि वो गैस सिलेंडर के साथ मेले में न आएं और सभी दुकानदार बालू बकेट व पानी की बाल्टी जरूर रखेंगे। अग्निशमन विभाग को निर्देश दिया कि आग की दुर्घटना को नगण्य किए जाने के उद्देश्य से पूरे मेला परिक्षेत्र का भ्रमण कर यह सुनिश्चित करें कि सभी हाइड्रेंट चालू हालत में हों। विद्युत विभाग को निर्देशित किया गया कि मेला क्षेत्र में विद्युत का कोई वायर, पोल झूलता हुआ न रहे, इलेक्ट्रिकल मानकों का परीक्षण फुल प्रूफ व्यवस्था सुनिश्चित कराई जाए। संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया गया कि सुरक्षा मानकों का अनुपालन कराने के उपरांत ही सेफ्टी प्रमाण पत्र जारी किए जाएं। डीएम ने पुलिस व परिवहन विभाग के अधिकारियों को जांच अभियान संचालित कर ज्वलनशील पदार्थों के मेला परिसर में लाने पर प्रभावी अंकुश लगाने का निर्देश दिया। मेलार्थियों से ज्यादा मुनाफा वसूली न की जा सके इसके लिए डी।
एम ने रेट लिस्ट प्रदर्शित किए जाने तथा खाद्य पदार्थों की क्वालिटी चेक करने के लिए खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन को मेला अवधि में नियमित रूप से सैंपलिंग करने का भी निर्देश दिया। डीपीआरओ को निर्देश दिए गए कि चित्तौरा व अनारकली झील की पर्याप्त साफ सफाई करा दी जाए। डीएम ने पुलिस प्रशासन को निर्देश दिया कि मेले में आने वाले वाहनों के समुचित पार्किंग के साथ साथ सुरक्षा व्यवस्था के कड़े प्रबंध किए जाए। विशेषकर महिलाओं व बाल अपराध पर अंकुश के लिए मेला क्षेत्र के भीड़ भाड़ वाले स्थलों, मेला क्षेत्र के प्रमुख मार्गों पर सीसीटीवी कैमरों की नियमित मॉनिटरिंग की जाए। इसके अलावा सभी प्रकार के वाहनों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए भी उचित प्रबंध किए जाए। मेला क्षेत्र में मेले से पूर्व फॉगिंग, मेलार्थियों की पहुंच के स्थानों पर चिकित्सा शिविर, दरगाह शरीफ के चिकित्सालय को पर्याप्त दवा व चिकित्सकीय सुविधा तथा चौबीसों घंटे एम्बुलेंस की व्यवस्था के लिए चिकित्सा विभाग को निर्देशित किया गया। गर्मी के मौसम में साफ सफाई के कार्य को विशेष प्राथमिकता प्रदान करने का निर्देश देते हुए नगर पालिका परिषद बहराइच व पंचायती राज विभाग को पूरे मेला परिक्षेत्र से कूड़ा उठान तथा पानी के छिड़काव, मेले की ओर जाने वाले मार्गों पर सोलर लाइट इत्यादि के बेहतर प्रबंध किए जाने के निर्देश दिए गए। डीएम ने ये भी निर्देश दिया कि सभी प्रकार के हेल्पलाइन नंबरों को पूरे मेला परिसर में जगह जगह प्रदर्शित कर दिया जाए। बैठक के दौरान दरगाह प्रबंध समिति के अध्यक्ष सैयद शमशाद अहमद एडवोकेट ने दरगाह प्रबंध समिति की ओर से की गई व्यवस्थाओं के बारे में विस्तारपूर्वक जानकारी उपलब्ध कराई। इस अवसर पर मुख्य विकास अधिकारी रम्या आर, एडीएम गौरव रंजन श्रीवास्तव, अपर पुलिस अधीक्षक नगर रामानंद कुशवाहा, मुख्य राजस्व अधिकारी देवेंद्र पाल सिंह, नगर मजिस्ट्रेट शालिनी प्रभाकर, पुलिस क्षेत्राधिकारी नगर राजीव कुमार सिसोदिया, एसडीएम सदर Prince Verma, DPRO Raghavendra Dwivedi, ARM Prem Prakash, EO Pramita Singh, DSO Narendra Tiwari, अभिहित अधिकारी विनोद कुमार शर्मा, अधि अभय विद्युत शैलेंद्र कुमार, लोक निर्माण विभाग के अमर सिंह सहित अन्य संबंधित अधिकारी तथा दरगाह प्रबंध समिति के सदस्यगण मौजूद रहे। एनएन वाइस न्यूज के लिए बहराइच से नूर आलम वारसी की रिपोर्ट।
तो इस वक्त gazimiyan के जेठ मेले की धूम है। जी हाँ, देश विदेश में प्रसिद्ध gazimiyan का जेठ मेला अब 30 मई से शुरू होने वाला है। उसको लेकर दरगाह इंतजामिया कमेटी व जिला प्रशासन के बीच बैठक हो गई है। जी हाँ, इस वक्त चुनाव का दौर चल रहा था, लोकसभा चुनाव चल रहे थे, जिसमें तेरह मई को बहराइच में वोटिंग हो गई, जिसके बाद अब यानी कि कल कल जिला प्रशासन और दरगाह इंतजामिया कमेटी के बीच में दरगाह मेले को लेकर, जेठ मेले को लेकर बैठक हो गई है। हमारे साथ यहाँ पर दरगाह इंतजामिया कमेटी के सदस्य मकसूद रानी साहब हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानेंगे इस मेले को लेकर तमाम सारी चर्चाएं करेंगे और जानेंगे क्या कुछ होने वाला है और क्या कुछ इस समय तैयारियां चल रही। कल बैठक हुई है, क्या कुछ रहा?
कल जिला अधिकारी महोदया के कलेक्ट्रेट सभागार में जिला प्रशासन और इंतज़ामिया कमेटी दरगाह शरीफ के ज्वाइंट उसमें मीटिंग हुई, जिसमें जिलाधिकारी महोदया ने मेला संबंध से सभी बिंदुओं पर प्रकाश डाला और दरगाह इंतज़ामिया कमेटी जिला प्रशासन से क्या सहयोग चाहती है और जिला और इंतज़ामिया कमेटी दरगाह शरीफ जिला प्रशासन से क्या सहयोग चाहता है, इस संबंध में विस्तार रूप से बातें हुई, जिस पर जिलाधिकारी महोदय ने नगर पालिका परिषद के ईओ व विद्युत विभाग के एक्शन व
मतलब तमाम सारे जितने संबंधित अधिकारी सभी को
सबसे पूछा और अच्छी से अच्छी मेलाओं मेला के ज़ायरीनों श्रद्धालुओं के आमद और उनके रख रखाव ठहराव के हर बिंदु पर कोशिश की गई कि अच्छे से अच्छा मेला संपन्न हो।
अच्छा, आ, एक चीज़ ये बताइए सर कि जिस तरह से आज रविवार है, संडे है, पहला जेठ का संडे है आज, और तमाम सारे जो ज़ायरीन है लोग चादरें लेकर आ रहे हैं, क्या कुछ है इस संबंध में जरा आप बताएं।
इसमें थोड़ा गलतफहमी हुई क्योंकि मेला जेठ जेठ किसी भी डेट में लगे, उस जेठ में पहला जुमेरात बृहस्पतिवार माना जाता है, उसके बाद का नेक्स्ट संडे जेठ का पहला दिन होता है, हमारे यहाँ मेले का पहला दिन होता है। कहा गया और उसकी तिथि निकाली गई। अब आने वाला जो नेक्स्ट संडे होगा दो जून को, जेठ को समझकर आज संडे का दिन चले आए, उनका स्वागत है और उनसे बताया गया, उनको इतला किया गया कि आने वाला संडे ही मेले का मुख्य डे है।
दो जून को, अच्छा, आ, ये बताइए सर कि अब जिस तरह से अनकरीब आ रहा है एकदम बिल्कुल गाजी मियाँ का जो जेठ मेला जिस दिन खास रविवार है दो जून है, उसको लेकर दरगाह इंतजामिया कमेटी कितने हद तक यहाँ पर लगी हुई है?
इंतज़ामिया कमेटी हर संभव प्रयास कर रही कि अपने मेहमान, अपने ज़ायरीनों के इस्तकबाल के लिए, उनके ठहरने के लिए पेयजल व्यवस्था, प्रकाश व्यवस्था और स्वास्थ्य व्यवस्था यानी सफाई सुथराई, झाड़ू और जो फागिंग है उससे जो है संबंधित सारे प्रयास किए जा रहे हैं, जिसमें जिला प्रशासन पूर्ण रूप से हम लोगों का सहयोग भी कर रही है।
अंत में जो आपको देख रहे हैं, दर्शक देख रहे हैं हमारे, जो तमाम सारे ज़ायरीन आपको देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे उनसे?
आने वाले तीस जून को जो मेला हमारा ओपनिंग है और दो जून को मेले का मुख्य दिन है, उसमें हम लोग जो है ज़ायरीनों के इस्तकबाल के लिए और उनके आमद के लिए उनको किसी प्रकार की कोई अव्यवस्था न हो और व्यवस्थापक रूप से वो आवें, उनका स्वागत है, इस्तकबाल है। गाजी मियाँ का मेला हज़रत सैयद सालार मसूद गाजी रहमतुल्लाह अलैह के मेला जेठ के नाम से प्रसिद्ध हुआ है पूरे भारतवर्ष में। ये दरगाह आज की नहीं जबकि हिंदुस्तान की सबसे पहली दरगाह है। बड़े बड़े वली बुजुर्ग शोहदा और बादशाहों ने यहाँ पर हाज़िरी दी है। ख्वाजा इंदल वली यहीं इबादत करने और रियाज़त करने आया करते थे, ज़ियारत करने आया करते थे। हाजी वारिस अली शाह, शुजाउद्दौला अपने वक्त के बादशाह और भी अनेकों बड़े बड़े लोग, बुज़ुर्ग हों या वली हों या ऋषि मुनि, उन लोगों का आना जाना जारी रहा है। इसमें, इस मेले में एक चीज़ ख़ास देखी गई है कि सर्वधर्म हर समुदाय के लोग यहाँ पर एक भीड़ की शक्ल में एक साथ चलते हैं, जबकि भारतवर्ष के तमाम मेलों में, कई मेलों में देखा गया है कि हर समुदाय अपने अपने हिसाब से चलता है, लेकिन यहाँ सब एक साथ चलते हैं। भारतवर्ष में ये गंगा जमनी तहज़ीब और कौमी एकता का परचम यहीं दिखाई देता है और बिना भेदभाव यहाँ पर लोग लाभ उठाते हैं, फैज़याब होते हैं और उपस्थित होते हैं, अपने नजराने अकीदत श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये देखा, ये थे मकसूद दरानी साहब जो कि दरगाह इंतजामिया कमेटी के सदस्य हैं। इन्होंने हमसे बात की, खास बातचीत में इन्होंने बताया कि किस तरह से जो आने वाला दो जून है, जिस दिन गाजी मियाँ की दरगाह पर भव्य बारातें, लाखों ज़ायरीन सैकड़ों बारातें लेकर गाजी मियाँ की दरगाह पर धूमधाम से पहुँचते हैं। ऐसे में क्या कुछ दरगाह इंतजामिया कमेटी की ओर से तैयारियां की गई हैं, वो चाहे पानी की व्यवस्था हो, स्वास्थ्य संबंधी व्यवस्थाएं हो या अन्य प्रकार से संबंधित व्यवस्थाएं हों। साथ ही इन्होंने बताया कि किस तरह से कल दरगाह इंतजामिया कमेटी और ज़िला प्रशासन के बीच जो बैठक हुई उसके बीच में क्या कुछ हुआ, क्या ज़िलाधिकारी महोदया ने तमाम सारे बिंदुओं पर चर्चा की और तमाम सारे जो मातहत अधिकारी थे उन्हें निर्देशित किया कि मेले में आने वाले ज़ायरीनों के लिए तमाम सारे जो व्यवस्थाएं हैं उनको दुरुस्त किया जाए, उनको सही किया जाए, ताकि जो मेले में आने वाले ज़ायरीन हैं उन्हें कोई दिक्कत ना हो और सकुशल जो गाजी मियाँ का प्रसिद्ध जेठ मेला है वो संपन्न हो सके। साथ ही अगर आपको बताना है कि तमाम सारी अपडेट जो मेले की अपडेट है आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। साथ ही अगर इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक और फॉलो कर लें और अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। साथ ही ये ज़रूर बताएं कि आप किस ज़िले से हमारी इस खबर को देख रहे हैं। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी मोहम्मद कामिल, मैं नूर आलम वारसी, बहराइच, उत्तर प्रदेश। NNY 24/7 NEWS की खबरों से जुड़े रहने के लिए इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों से जुड़े और बने रहें NNY 24/7 NEWS के साथ। NNY 24/7 NEWS, the smart generation web and digital media.